हलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टू मैं चैनल रसोई वाली सो कैसे हैं आप लोग आई हो पच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूं सबको गुद मॉर्निंग तो आज हम बनाएंगे बिंगो लीडिस जो कोलकता में चलता है भोक का खिचड़ी ओमाइग का खिचड़ी बहु इभी डालना है अब हम कडाइं में इसको डाल लेंगे इसको हलका ब्राउन करेंगे लगа अग्री करके बह Better दえば मेरे चैनल पर निव आए हैं तो ससक्काइब네 बहुजाए है जुए पुछा जङे चलाए हैं और जडिए धू लेंगे तेल गरम करके अब इसमें डालेंगे आलो NOR टे में आलू बड़ेगा तब हीधा सवाले तो वान डाले अल्का ब्राउन इसको भी, और तीरी देरी चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे मुझे तो भोग इच्डी इतना अच्छा लगता इतना स्वाधिश लगता ना एक बार बना के देगो पक्का आप लोग को जरूर पसंद आएगा मैं भी पहली बार बने तो मुझे बहुत अच्छा लगाता है तो यालू मेरा फ्राई हो गया अब हम डालेंगे लॉंग इला करेंगे चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे तो अब चलिए अब क्या डालेंगे हम लोग टमेटो टमेटो डालेंगे इसको अच्छे से आप लोग भून लीजिए मिक्स कर लीजिए टमेटो भी हमारे सारे सबजी को अच् तो यह हो गया थोड़ा साल का गल गया तो आप डालेंगे हल्दी हल्दी डालके अच्छे से भून लेंगे इसको चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे अब डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला गरम मसाला तो जरूरी होता है तभी स्वादिस्ट बनता है गरम मसाला यह गरम मसाला अपने घर पर भी यह माने डाला जीरा पाउडर हलका जीरा पाउडर ज्यादा आपको मात्रा नहीं डालना है मसाला बट अलक अगर यह है धन्या पाउडर हो अधनी जंदर यह चलाते रहा जब तक यह मसाला भून अच्छे से अब इसको टमेटो हम लोग बूशी से कुछ लेंगे इसको जिससे हम चला रहे हैं इसको डar लेंगे ऑचे से दिसे-म् मैट्रमीक्स हो गया यह हो कि हमारा मसाला मैंने भूब जै चलाइए और ग frag style करेंगे चलाते रहें चला से चलाते रहेंगे अस में फ्राइ में डॉनक धना तो छूल मां हुआ चावल लेला क्योंकि और चावल लेंगी तो जाते से में ätर है टो होग को जोलोटेस सारा मिक्स पूरा है मनेकष कर लिकार कि अब डालेंगे पानी पानी थोड़ा ज़ड़ा नदा लीए क्यांकर वहल बोकर говорить जाके होगा अच्छे से थोड़ा पानी आपको जादा डालना पड़ेगा अब अच्छे से मिला लीजिए आप लोग तो यह देखिए मेरा हो ग्यारेटी मैंने डाल लिया आप डालेंगे अपने अनुसान नमक आप जितना तेज खाते हुआ कम खाते आप डालेंगे अपने मैं गॉड यह दो पक रहा कितना स्वादिश्ट आप हम लोग डालेंगे उपर से घी थोड़ा पक जाये तो आप घी सी इतना स्वादिश्ट बनता है आपको आइडिया नहीं तो घी डालके हम लोग चला लेंगे इसको अच्छे से भोग के खिच्डी में तो घी पड़ता ही है पड़ता तो अच्छे से चला लेंगे इसको तो यह मेरा बन गया स्वादिश्ट बोग किच्डी आप लोग को जरूर पसंद आएगा एक बार जरूर बना के देखिए मुझे तो बहुत पसंद इतना स्वादिश्ट माइक कॉलकता का फेमस किच्डी है यह तो प्लीस आफ लोग जरूर ट्राय कह關係 जरूर सद जरूर तो यह हो गया हमारा पूरा रेडिया अहँ हम लोग डालेंगे इसमें थोड़ा हलका सा चीनी चीनी बंगाल में सब्सक्राइब करना ना भूलेे सबको love you ч्टा पाई बाई हुआ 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 है